दोस्तों इंडिया के टाइगर बॉआए के बारे में आपने सुना होगा और सब्सक्राइबर्स नहीं कमेंट्स में मुझे सज़स्ट किया था इस बारे में वीडियो बनाने के लिए तो उनका नाम था चेंदरू मंडावी और 1959 में उस ताइम का मद्य प्रदेश का रीजन था 36 गड़ और उसमें गड़ बंगाल इलाका था नाराइनपूर के पास में जो की जगदलपूर जो डिस्ट्रिक हेड़कॉर्टर होता था वैसे बस्तर संभाग का नाम था उससे 90 किलोमेटर की दूरी पर था वहाँ पर बड़ी फेमस ट्राइब है आपने शायद नाम सुना होगा मुरिया जनजाती अगर आपने कभी घोटूल का नाम सुना होगा क्योंकि हमारे तो कोर्स में भी था बच्छमन में तो घोटूल मुरिया जनजाती में ही होता है एक तरह से कलब होता है और जहां गाओं के बच्चे और बड़े जो जवान होते हैं वो लड़के लड़किया डांस भी करते हैं अपना गेमस भी खेलते हैं तो इस स्टोरी में भी घोटूल आएगा मुरिया जनजाती से बिलॉंग करते थे चेंदरु मंडावी जब वो बच्चे थे क्रीब 7 साल की उमर रही होगी तब उनके दादा और पिता जी जो की बहुत अच्छे शिकारी थे और मुरिया जंजाती के जो लोग है वो तीर कमान लेके शिकार करते थे और बस्तर में तो आज भी टाइगर है और शुरू से बहुत ही गणा जंगल था सारे जानवर थे उस ताइम पे तो और उस ताइम पर शिकार पर प्रतिबंद भी नहीं था तो वो जंगल में गए शिकार करने के लिए अपने खाने पीने के लिए जो जानवर थे वो जंगल से ही मार के लाते थे मश्ली पकड़ना उन लोगों का डेली का काम था और कभी कोई जानवर मार दिया और वो ही लाके खाया जब वो गए तो उने वहाँ पर एक टाइगर का कब मिला बहुत छोटा कैसे मिला ये तो किसी को नहीं मालू वो उसको टोकरी में बंद करके घर ले आये और चेंदरू घर में खेल रहा था बच्चा तो उन्होंने बोला देखो तुमारे लिए हम क्या गिफ्ट लाए है या तोफ़ा लाए है या उपहार लाए है तो चेंदरू को लगया जरू कोई खाने पीने का सामान है बहुत खुश हो गया पास में आया जब टोकरी खोली देखा टाइगर का बच्चा है वो और खुश हो गया और उसके बाद वो टाइगर के बच्चे को ही गाए और बकरी का दूद पिलाता था उसकी माँ चावल बनाती थी दोनों खाते थे जब तक बच्चा छोटा था चावल खा रहा था वो खेलने लगे और चेंदरू के जितने दोस्त थे वो भी खेलते थे उसके साथ में और अब जब वो बड़ा होने लगा बच्चा कब तो उसका चावल से तो काम चलने वाला खोधे थे चावल मनती थे पूदो चेंदर में ठुब्स आधा अपने दादा से कहानी सुनत ता कहाणी पना में बीद गा एज़ाई बाद एक साल बीद गया, चेंदरू आठ साल का हो गया, लेकिन एक साल में टाइगर का बच्चा काफी बड़ा लगने लगता है, मैंने भी कई बर बताए कि हमारे जंगली रिजोर्ट के पास में भी साथ-ाठ महीने का टाइगर का बच्चा आया था, उसकी जो ग्राउल थी काफी हद बड़े टाइगर जैसी थी, तो एक साल का जब टाइगर हो गया, देखने में बड़ा लगने लगा, तो अब जो भी देखे, बड़ी खबर जाएं लगी, जब तक बच्चा खेल रहा है, तब तक तो चलता है, लेकिन जब बड़ा टाइगर हो तो लोगों लगता है, बड इंडिया के अंदर एक बच्चा ऐसा है, जो बड़े टाइगर के साथ खेलता है, इन बिट्वीन जब ये जंगल जाते थे खेलने, तो ये भी साथ में जाता था टाइगर, और कई बार इनको तेंदुए के बच्चे मिल जाते थे, उनके साथ भी खेलते थे वहीं छोड़ करने गई हो, जंगल तो इन लोग के लिए पैदा ही जंगल में हुए थे, जंगल में ना कोई डर था, ना कुछ था, अब एक दिन चेंदरु अचानक खेल रहा था, देखा तो बहुत सारी गाड़ियां आके रुकी, उसमें बहुत सारे गोरे लोग थे, बहुत सारी मशीन उस फिल्म को औसकर रवार्ड भी मिला, अब जब फिल्म बन रही थी तो चेंदरु को मिलती थी दिहाडी दो रुपए पर दे, चेंदरु बड़ा खुशता, दो रुपए बहुत बड़ी चीज थी और चेंदरु के लिए तो को ज़्यादा ही बड़ी थी, उसके आजब एक साल तक वहां रहा, उसको बड़ा अच्छा लगा, वेस्टन दुनिया जो चेंदरु जंगल में पैदा हुआ था, जंगल से वहार निकला ही नहीं, उसको लगा कि ये क्या दुनिया बड़ा अच्छा लगने लगा, वहां के लोग उसको ब्लैक हीरो कहके बलाते थे, ब उनको समझाया था, चेंदरु को बड़ा मज़ा आ रहा था, वहां घूमने में और वो जो डारेक्टर का घर था, वो भी जंगल में था, तो चेंदरु को और अच्छा लग रहा था, क्योंकि जंगल में पला बड़ा चेंदरु, स्वीडन में भी जंगल में रह रहा था, और उन director ने कुछ जानवर वागेरा भी पाले थे. ये सब चेंदुरू ने बाद में बताया, जब चेंदुरू का बढ़ापा आ गया, कि डारेक्टर ने जानवरी पालेथिम का ख्याल रखते थे और बड़ा अच्छे से उनकी वाइब भी चेंदरू का ख्याल रखती थी एक साल चेंदरू महाँ पे रहा उसके बाद समुधर के रास्ते थे शिप में बैठके इंडिया आया तो जब इंडिया आया तो मुंबई पोर्ट पे आया और मुंबई में होटल में रुका तो मालूम चला कि नहरू जी जो प्राइम मिनिस्टर है वो मिलना चाहते तो वो मिले तो उन्होंने भी बोला कि तुम्हारा बहुत नाम सुना है तुमने बहुत अच्छा काम किया कि तुमने एक तो टाइगर के बच्चे की जान बचाई और जब वो टाइगर के बच्चा बड़ा हो गया तब भी डर नहीं लगता था चेंदरू को भी कुछ नहीं बोलता था ऐसे वो गाउं की गलियों में, जंगल के अंदर उनका गाउं था, तो नहरू जी ने बोला कि तुमने बहुत अच्छा काम किया, तुम्हारा बहुत नाम सुना है, तो तुम्हें काम करो, पढ़ाई करलो, फिर तुमको कहीं सरकारी नौकरी में लगा देंगे, तो उसने बोल नहीं, अगर तुम अभी एक साल बाहर रहके आये हो, अगर तुम भी बाहर चले जाओगे, तो हमारे घर में कौन रहेगा, कोई जरूरत नहीं पढ़ने लिखने की, तो उसने का ठीक है, फिर वो अपना काम में ऐसे लग गया, तो अपना शिकार करता, और उसके बाद में खेलता तेम्भू के साथ, अब एक दिन तेम्भू की डेथ हो गई, कैसे हुई यह नहीं मालू, लेकिन जब डेथ हो गई तो वो तूट गया, चेंदरू बहुत दुखी हुए, क्योंकि उसका खास दोस्त था वो, लेकिन दीरे-दीरे समल गया, अब वो दुनियादारी मे पहले तो उसकी जिंदगी ही तेम्भू थी, सुबह से शाम तक बस तेम्भू के साथ खेलना, उसके साथ शिकार पे जाना, अपना मश्ली पकड़ना, या कुछ तीर कमान से शिकार कर लेना, फिर वो घोटुल की जबात में आपको बताई थी, तो घोटुल क्या होता है, पूँच मुकाबले भी होते हैं, शादी विया की बाते भी वहीं पे होती है, और वहाँ पे जो बड़े हैं, उनका जाना अलावड नहीं है, घोटुल के अंदर जो किशोर अवस्ता, टीन एज के बच्चे जा सकते हैं, बड़े नहीं जा सकते हैं, अलावड यह नहीं होत और उसके बाद में उसका एक बेटा भी हुआ, लेकिन बार बार उसको अपने बच्चपन के वो दिन और स्वीडन में बिताए वो दिन याद आते थे, यहाँ तो जो शूटिंग चल रही थी, वो खेल था उसके लिए, क्योंकि वो उसकी ही लाइफ थी, बस उसको तो पता हो गया, अब आर्थिक संकट भी आ गया, क्योंकि कमाई कुछ हो नहीं नहीं थी, वो जो शराब थी, जो बता रहा था मैं, उसको बोलते हैं, सल्फी, वो पेड में छेद करके, और उसके नेचे एक छोटी सी मटकी बांदी जाती है, और उस पेड से रस निकलता रहता है, रात भर में निकलता है, सुबह एक खटा कर लेते हैं, वो पीते हैं, वहला फर्मेंटेट नहीं होती, तो बहुत जा नशानी होता, लेकिन वो एक रेगुलर ड्रिंक है, जैसे हमारे आज चाय होता है, वैसे उनका रेगुलर ड्रिंक था, तो बस सल्फी पीना, मश्ली पक तो बेटा भी उसका जब 15-16 साल का हो गया, जवान सा होने लगा था, देखो यहाँ पे हमने शूटिंग करी थी, यहाँ शूटिंग करी थी, अज़ा उसकी वाइव को पते नहीं था कि यह शूटिंग क्या है, और यह हीरो रहा है, हॉलिवड क्योंकि उसके गाउं में किस फिल्म बनी थी और वो हमने यहाँ पे शूट करी थी, यहाँ करी थी, फिर बहुत साल बाद, जब चेंदरू बुड़ा हो गया, 60 साल का हो गया, तब एक किसी ने गाउं में लाके वो मूवी चलाई, जिसमें चेंदरू ने काम किया था, तो पूरा गाउं ने देखा मूवी लेकिन चेंदरू ने ने देखा, चेंदरू दूर चला गया, और एक कोने में बैठके रोता रहा, उसने मूवी देखी नहीं, क्योंकि उसको अपनी पुरानी सुनहरी याद है, दोस्तो हर आदमी के जीवन में गोल्डन पीरेड होता है, किसी का किसी एज में आता ह है, किसी का किसी का लाइफ टाइम रहता है, लेकिन कई ऐसे हैं, जहां तक मैंने सुना है, के एफसी वाले हैं, जो के एफसी जनोंने चालू किया था, वो 65-70 साल की उमर तक धक्के ही खाते रहते पूरी लाइफ, और उसके बाद वो अरब पती बन गए थे, तो चेंदरू पती नहीं थे, फिर जहां भी किसी से मदद मांगो तो उसको पैसे मिलते नहीं थे, बहुत ही तंग हाल जिन्दी की जी रहा था चेंदरू, और उसके बाद फिर चेंदरू की तरह तरह की बिमारिया लग गई, अब इलाज के पैसे नहीं थे, तो वो जो गाउं में दे दिया तो काम हो जाता है, पैसे ही जरूत नहीं होती, उनसे अपना इलाज कराता था, फिर पैरलिटे की स्ट्रोक आ गया, फिर भी कोई इलाज नहीं बिला, चेंदरू के दोस्त है यश्वन्त राम टेके, उन्होंने सोशल मीडिया में बहुत कैंपेंज चलाए कि चें मदद मिल नहीं पाई, और इधर उधर लेटर भी लिखे गेले, किसी तरह की मदद नहीं मिली, और इन बिट्वीन जो डिरेक्टर थे जन्होंने फिल्म बनाई थी, उनकी वाइफ ने भी एक वो फोटोगरापड थी बहुत अच्छी, तो उन्होंने जो फोटो खीशे थे कॉपीज भी की थी, लेकिन चेंदरू को स्वीडन घूमने के लावा और कोई फायदा नहीं हुआ था, यहां तो फिल्म में काम करने के दो रुपे पाड़े मिला था, और पैरलिसस का स्ट्रोक आ गया, उसके बाद चेंदरू का जीना दुबर हो गया, चलना फिरना मुश जाती का कि जब कोई मरता है तो नाच गा के उसको विजा करते हैं, रोना दोना तो होता ही है घर पे लेकिन जब शव यातरा लेकर जाते हैं तो नाच गा के लेकर जाते हैं, 50 क्यास पाड़ जब उनका जन्म हुआ तो फिर 2013 में मेरे खाल सरे 63 ही रह humano होगे, तो उस एज मे मेरे ख्यास है 2022 के असपस हुगा है ये जो किया है तो इतना famous चेंदरू मंडावी पूरा नाम था चेंदरू राम मंडावी जो की बच्पन में जिसने टाइगर के साथ खेला जंगल में जो लोग कई देशों में पालतू अमेरिका में 4-5 हजार टाइगर पालतू हैं लेकिन वो घरों में हैं फार्म आॉसेस में हैं ये नैचरल फॉरिस्ट में टाइगर को लेके जाता था जहाँ उसके भाई बंदू टाइगर के थे वो जहाँ सारे जानवर घूम रहे हैं तो नैचरल जंगल में जाके फिर वापस आना और जंगल में ही घर था टाइगर के साथ खेलना इतना फेमस आसकर आवार्ड जीता लेकिन उस टाइम पे फेम मिला बच्पन में बाद में पूरी लाइफ बातों को याद करते करते रोते रोते ही भीद गई चेंदरू राम मंडावी की तो दोस्तों ये थी जानकारी चेंदरू राम मंडावी के बारे में जो आप लोगों में जो आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में लिखा था कि उस बारे में जानकारी दो तो जितनी जानकारी मुझे मिली वो मैंने आपको दी चलिए दोस्तो अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजे फिर मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए all the best बंदे मातरम